नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं आपके साथ वंदना। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के पहले समाजवादी पार्टी यानी कि अखिलेश यादव को बहुत बड़ा झटका लगा है और वो भी बीजेपी ने ये झटका दिया है। जी हाँ, बता दें कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा कभी भी हो सकती है और उसके पहले एक सपा के वरिष्ठ नेता ने साइकिल की सवारी छोड़ बीजेपी का दामन थाम लिया है। तो आइए हम आपको बताते हैं कि आखिर वो नेता है कौन और किस तरीके से उन्होंने साइकिल की सवारी छोड़ बीजेपी का दामन थामा है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले सभी बड़े छोटे नेताओं का दल बदलने का सिलसिला जारी है। इस बीच अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी को बीजेपी की तरफ से एक बड़ा झटका मिला है। दरअसल सपा एमएलसी शतरुद्र प्रकाश ने साइकिल की सवारी छोड़ कमल का दामन थाम लिया है। आज बीजेपी कार्यालय में यूपी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह और लक्ष्मीकांत वाजपेयी सहित कई बड़े नेताओं की मौजूदगी में शतरुद्र प्रकाश ने भाजपा ज्वाइन कर ली है। बता दें, शतरुद्र प्रकाश वाराणसी में काशी में विश्वनाथ धाम कॉरिडोर के लिए पीएम मोदी और सीएम योगी की तारीफ भी कर चुके हैं। पार्टी ज्वाइन करने के मौके पर शतरुद्र प्रकाश ने कहा है कि ये दिन उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने पीएम मोदी और सीएम योगी का धन्यवाद करते हुए कहा है कि आज अगर हम लोग गैर कांग्रेस सवाद की राजनीति से बाहर निकल पाए हैं तो वो पीएम और सीएम की वजह से ही है। जानकारी के मुताबिक बता दें कि शतरुद्र प्रकाश समाजवादी पार्टी के बड़े नेताओं में गिने जाते थे। वह चार बार विधायक रह चुके हैं। आज से पहले शतरुद्र सपा के एमएलसी थे। जी हां, इसके अलावा वह सपा के संस्थापक सदस्य भी रहे हैं। बताया जाता है कि शतरुद्र प्रकाश मुलायम सिंह के नज़दीकी रहे हैं। उन्होंने 1971 से ही कई आंदोलनों में हिस्सा भी लिया है। आंदोलनों के चलते कई बार गिरफ्तार भी हुए हैं। वहीं सोशलिस्ट आंदोलन के बड़े नेताओं में भी शतरुद्र प्रकाश शामिल हैं। सपा काल में वह कई विभागों के मंत्री भी रह चुके हैं। आज यूपी बीजेपी अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह और ज्वाइनिंग कमेटी के चेयरमैन लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने उन्हें भाजपा की सदस्यता दिलाई है। शतरुद्र प्रकाश को पार्टी की सदस्यता दिलाने के दौरान स्वतंत्र देव सिंह ने उनकी तारीफ में कहा है कि प्रकाश के भाजपा ज्वाइन करने से पार्टी का कद बढ़ेगा। वहीं लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने भी कहा है कि समाजवादी आंदोलन के भटकने और पीएम मोदी एवं सीएम योगी के कार्यों से प्रभावित होकर ये शतरुद्र प्रकाश बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं। वहीं शतरुद्र प्रकाश ने कहा है कि मैं शुरू से ही गैर कांग्रेसवाद की राजनीति करता आया हूं। मेरी बीजेपी से ज्वाइनिंग राजनारायण जी की पुण्यतिथि पर ही हो रही है। पीएम मोदी द्वारा काशी विश्वनाथ धाम बनाने से मैं बहुत ही प्रभावित हुआ हूं। पहले जिलों की पहचान माफिया से होती थी, आज विकास से हो रही है। बनारस में माफिया के डर से लोग सहमे रहते थे। मोदी जी और योगी जी ने समाज में शांति बनाने का काम किया है।
तो कुछ इस तरीके से समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता शतरुद्र प्रकाश ने आज बीजेपी का दामन थाम लिया। बता दें, कुछ दिन पहले ही जब काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया था तो उसकी तारीफ सभी ने की थी और उसके साथ साथ समाजवादी के जो एक नेता थे, वरिष्ठ नेता, वो शतरुद्र प्रकाश ही थे, जिन्होंने विपक्ष की पार्टी होते हुए भी उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी और योगी आदित्यनाथ की जमकर तारीफ की थी। और उसी समय से ये खबरें थी कि हो सकता है आने वाले समय में इन सभी कामों से प्रभावित होकर शतरुद्र प्रकाश बीजेपी का दामन थाम चुके हैं और अब आज इन सभी खबरों पर मुहर लगते हुए नजर आ रहा है। जी हम बता दें कि ठीक विधानसभा चुनाव से पहले शतरुद्र प्रकाश, जो कि समाजवादी पार्टी के एक वरिष्ठ नेताओं में शामिल हैं, उन्होंने अब बीजेपी का दामन थाम लिया है। तो अब देखना ये होगा किस तरीके से आने वाले समय में इन सभी मामलों को लेकर ये समाजवादी पार्टी के नेताओं पे प्रभाव पड़ता है और किस तरीके से समाजवादी पार्टी इस सभी जो पार्टी ज्वाइनिंग को लेकर क्या कुछ आगे अपना बयान जारी करती है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहे News4Nation. धन्यवाद।